नमस्कार, आइए आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Aakash lecture में। और आज हम देखेंगे biology class 12th NEET के लिए भी है ये चैप्टर 13 का जीव और समष्टियाँ, इसका वॉल्यूम 4। इस वॉल्यूम 4 पर आज हम बात करने वाले हैं। चलिए शुरुआत करते हैं। हम्म, देखिए तो फिर अब चलते हैं आगे अपन। चलिए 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 चलिए। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को प्रेस कर लें और अधिक से अधिक लोगों तक इस वीडियो को शेयर करें। आज का ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये टॉपिक हैगा जीव और उसकी समष्टियों का, जो इसमें उनकी जो प्रतिस्पर्धा, उनकी पारस्परिक जो क्रियाएं होती हैं जीवों की, उस उन पारस्परिक क्रियाओं के बारे में यहाँ हम बताएंगे आज। तो अब बने रहिए हमारे साथ आखिरी तक, बहुत ज़्यादा पावरफुल ये सेशन है आज का, इसको ज़रूर देखिए, इसको बिना मिस किए देखिए। चलिए करते हैं शुरुआत। ये देखिए पहला नंबर शुरुआत किए हैं यहाँ से। चलिए अब करते हैं शुरुआत हम इसके आज के सेशन की। सबसे पहले इसमें देखना है हमें, चलिए सबसे पहले इसमें देखना है समष्टियों की जो पारस्परिक क्रियाएं हैं वह कितनी होती हैं और क्या क्या उसके एक ये, ये आज का जो एक पहला वाला जो पहला स्लाइड है आज का, ये पहला चैप्टर है, पहला स्लाइड का ये पूरा चैप्टर क्लियर कर देगा ये ही स्लाइड, ठीक है। तो देखिए करते हैं शुरुआत। देखिए सबसे पहले इसमें जरा समष्टियों की जो पारस्परिक क्रियाएं, समष्टियों की पारस्परिक क्रियाएं क्या हैं, अब उनके बारे में हम एक एक कर पूरे वर्णन से देखते चलेंगे। पहली है प्रजाति आ, मतलब पहली प्रजाति, दूसरी है प्रजाति बा, यानी दूसरी प्रजाति। तो पारस्परिक क्रियाओं के नाम, मतलब जब ऐसी क्रियाएं होंगी तब उसमें उनके नाम क्या होंगे। देखिए पहला प्लस का मतलब समझना है, एक को लाभ हो रहा है, माइनस का मतलब समझना है हानि हो रही है, ठीक है। तो चलिए करते हैं शुरुआत। पहले में प्लस, दूसरे में प्लस। उदाहरण किसका है? सहोपकारिकता का। सहोपकारिकता का सहोपकारकता एक ऐसी क्रिया होती है जिसमें दोनों प्रजातियों को लाभ होता है, जिसमें दोनों प्रजातियों को क्या होता है? लाभ होता है। जो सह प्रजाति सहोपकारिकता होती है, इसको उदाहरण रखिए, इसमें दोनों प्रजातियों को लाभ होता है, किसी भी प्रजाति को इसमें हानि जो है नहीं होती है, किसी भी प्रजाति को इसमें जो है हानि नहीं होती है। दूसरी है स्पर्धा। दूसरी क्रिया कौन सी है भाई? दूसरी है स्पर्धा। तो स्पर्धा में क्या रखेंगे आप याद, इसमें दोनों को माइनस दिया है दोनों, और इस सारणी को याद रखेंगे, इसमें दोनों तरफ माइनस दिया है, मतलब इसमें दोनों को हानि होने वाली है।
स्पर्धा को याद रखिए, दोनों को हानि होने वाली है। इस स्पर्धा में पहली प्रजाति को भी कोई लाभ नहीं होगा, दूसरी प्रजाति को भी कोई लाभ नहीं होगा, लेकिन दोनों को हानि अवश्य होगी। एक दूसरी प्रजाति अपने आप को कोई ना कोई हानि पहुंचाती रहेंगी, स्पर्धा ये कहती है। अब स्पर्धा के बाद अगली आती है, पहली प्रजाति को लाभ होगा, दूसरी प्रजाति को हानि होगी, तो वह आती है परभक्षण। देखिए परभक्षण की क्रिया होती है तो जो परभक्षी होता है, मतलब जो दूसरे जीवों को खाता है, उसको तो सदैव लाभ होता है, लेकिन जिसको खा लेता है ना उसका तो काम हो जाता है, मतलब उसको हानि हो जाती है, ठीक है, उसको तो हानि हो जाती है ना। तो जिसको वह है मतलब परभक्षी को तो इसमें लाभ होता है, लेकिन जो परभक्षक होता, जो इसका भक्षण होता है उसको इसमें हानि होती है, मतलब एक प्रजाति को हानि होती है, दूसरी को लाभ होता है, वह परभक्षण होता है। क्या होता है? परभक्षण होता है। इसी से सेम दूसरी क्रिया है जिसे हम परजीविता कहते हैं। इसमें जो परजीवी होता है उसे तो लाभ होता है, लेकिन जो इसका पोषक होता है उसको हानि होती है। इसके पोषक को क्या होती है? इसमें हानि होती है। तो ये है परभक्षण और परजीवी, परजीविता, ये दोनों क्रियाएं सेम होती हैं। अगली आती है सहो सहभोजिता। कौन सी आती है? सहभोजिता। सहभोजिता में क्या होता है? सहभोजिता मतलब साथ साथ भोजन की जो है भोजन के लिए तत्पर होना, साथ साथ, वो क्या होती है? सहभोजिता। देखिए सहभोजिता में एक प्र, एक प्रजाति को तो लाभ होता है, पहली प्रजाति को लाभ होता है, लेकिन दूसरी को ना तो कोई लाभ होता है और ना कोई इसको हानि होती है। ना इसको कोई लाभ होता है ना इसको कोई हानि होती है दूसरी प्रजाति को, इसको समझ के रखिए आप। और अगला आ जाता है जो है एमेनिलिज्म। इसमें क्या होता है भैया? इसमें ये होता है पहली प्रजाति को हानि होती है लेकिन दूसरी को कोई लाभ भी नहीं होता। पहली प्रजाति को हानि होती है लेकिन दूसरी को कोई लाभ भी नहीं होता। पहली प्रजाति को सिर्फ हानि होती है, दूसरी को कोई लाभ भी नहीं होता, दूसरी को कोई लाभ भी नहीं होता। इसको याद रखिए। चलिए आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। तो पहला हैगा अब आज के लिए जो परभक्षण को हम सबसे पहले पढ़ेंगे। परभक्षण में क्या आएगा देखिए, देखो एक जीवधारी जो परभक्षी कहलाता है जब किसी दूसरे जीव अर्थात शिकार को खाता है तो जो यह पारस्परिक क्रिया कहलाती है वह क्या होती है? वह परभक्षण कहलाती है। तो व्यापक संदर्भ में जैसे हिरन शाकाहारी जैसा जीव है, अगर इसको शेर खा लेता है तो वह परभक्षण कहलाता है। मतलब हिरण को अगर कोई शेर खा लेता है तो ये क्रिया जो है वह परभक्षण कहलाती है। कौन सी क्रिया कहलाती है? परभक्षण की क्रिया ये कहलाती है। इसको याद रखिए, ये क्रिया परभक्षण कहलाती है। जैसे हिरण को कोई शेर खा रहा है तो जो क्रिया है वो परभक्षण कहलाएगी। इसमें एक प्रजाति को लाभ होगा लेकिन दूसरी प्रजाति को हानि होगी। इसमें जो हिरण है उसको हानि हो रही है, उसका क्या है, उसका एक सदस्य कम हो रहा है, यानी इस प्रजाति की हानि हो रही है। शेर अपना इसको फायदा हो रहा है, इसका पोषण हो रहा है, तो एक प्रजाति को हानि और दूसरी को इसमें लाभ होता है, वह परभक्षण कहलाती है। ऐसे समझ के रखिए इसको, बहुत ही ज्यादा इजी टॉपिक है। चलिए आगे देखेंगे, यह विभिन्न पोषक स्तरों की ऊर्जा स्थानांतरण हेतु जो है चैनल या फिर कंड्यूट के रूप में कार्य करते हैं। यह शिकार या समष्टियों के नियंत्रण रखते हैं। परभक्षियों की अनुपस्थिति में जो सहकारियों की मतलब क्या होते हैं, इनका प्रजनन द्वारा इनकी संख्या बढ़ जाती है, उसको नियंत्रित रखते हैं। ये इसलिए इसका ऐसा होना ये प्रकृति के लिए संतुलन बना रखने के लिए भी ये आवश्यक है। चलिए आगे चलते हैं। पहले हमने समझ रखा है, आज परभक्षण क्लियर कर दिया। परभक्षण में क्या आएगा? परभक्षण वह क्रिया होती है जिसमें एक प्रजाति को हानि होती है, दूसरी प्रजाति को लाभ होता है। इसमें जो परभक्षी होता है उसको तो लाभ होता है, लेकिन जो शिकार होता है उसको हानि होती है। ये क्रिया कंप्लीट हो गई। इसके कुछ उदाहरण उसमें दिए गए हैं, आप उन उदाहरण को भी याद करते चलिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं उदाहरण भी। आप इसको पूरे को जब रीडिंग करेंगे पीडीएफ नोट्स द्वारा तो आप वहां देख लीजिएगा, उदाहरण आवश्यक होते हैं। चलिए आगे चलते हैं। आगे देखिए, आगे क्या आएगा? आगे आएगा शिकार के रक्षात्मक उपाय। एक और कारण यानी प्रिसेप्टिनेस, यानी जो शिकार होता है वह भी क्या होता जाता है, थोड़ा होशियार हो जाता है और अपने आप को वह सिक्योरिटी कर लेता है, अपने आप को वह सुरक्षित कर लेता है। कैसे कर लेता है? देखिए इन क्रियाओं द्वारा कर लेता है। इसमें सबसे पहला जो आता है वो होता है परभक्षण के प्रभाव को कम करने के लिए शिकार प्रजातियों ने अनेक प्रकार की जो रक्षात्मक विधियां हैं उनका इसमें वहन किया है, उनको अपनाया है। जैसे पहली आती है छद्मावरण। छद्मावरण क्या, छद्मावरण क्या होती है? देखिए, अपने परिवेश में मिल जाने या फिर वैसा ही बन जाने की जो जीव की क्षमता होती है वो छद्मावरण कहलाती है। यानी एक नए प्रकार के भेष को धारण कर लेती है, वह छद्मावरण कहलाती है। देखिए क्या होता है छद्मावरण। इस प्रकार इस कारण परभक्षी शिकार को आसानी से चिन्हित नहीं कर पाता है। जैसे कीटों व मेंढकों की अनेक प्रजातियां अपने अपने परभक्षियों से बचने के लिए छद्मावरण की सहायता लेती हैं। छद्मावरण वाले जंतु छिपे रंग का धारण कर लेती हैं, मतलब ऐसे रंग को धारण कर लेती हैं। यदि वह किसी हरियाली में है तो अपने आप को वह हरा कर लेते हैं, यदि वह किसी काले जगह पर है तो अपने आप को पूरा काला कर लेते हैं। क्यों कर लेते हैं कि वो उसमें छुप सकें, उनको उनका जो परभक्षी है वो देख ना सके, इसलिए ऐसा कर लेते हैं। देखिए जैसे छद्मावरण वाले जंतु छिपे रंग के हो जाते हैं, ठीक है। अब जिसमें वह अपने परिवेश का ही अंग ज्ञात करते हैं। रक्षात्मक रक्षात्मक जो छद्मावरण में अनेक रोचक उदाहरण हैं, जैसे बकिंग स्टिक जो हैगा वो क्या करता है, किसी पेड़ की जो टहनी जैसे लगते हैं, मतलब पेड़ पे लगते हैं कि टहनी है पेड़ की, उनको खा नहीं पाते हैं कब परभक्षी। कुछ कीट बिल्कुल हरी पत्तियों जैसे दिखने लगते हैं, हमने बताया ना, कुछ कीट जो है अपने आप में कैसे दिखने लगते हैं, बिल्कुल हरी पत्तियों जैसे वो दिखने लगते हैं, हरी पत्तियों जैसे देखने लगते हैं। और कुछ तो ऐसे इतने खतरनाक वेश धारण कर लेते हैं कि जीव उनको देखकर ऐसे लगे कि ये बहुत जहरीला है, लेकिन वह जहरीले नहीं होते हैं। जैसे जहर का विकास परभक्षियों से बचने और का एक और तरीका है। कुछ शिकार प्रजातियां विषैली होती हैं, इसलिए वह परभक्षियों ने नहीं खा पाते हैं। और मैनार्क यानी कि जो तितली है वो के शरीर में एक विशिष्ट रसायन की उपस्थिति के कारण वह परभक्षियों को अपना स्वाद बहुत बुरा लगता है। इस प्रकार से वह अपने आप को नहीं खा पाते। मतलब उनके ये क्या है, सुरक्षात्मक आवरण है। कोई ऐसा वेश धारण कर लेता है जिससे वह बहुत जहरीला लगता है, कोई में जहर होता भी है, और कोई हरे रंग का हो जाता है, जिस स्थिति में रहता है उस रंग का हो जाता है, और कोई रसायन एक विशेष प्रकार की दुर्गंध छोड़ता है जिससे उसको जो है कोई परभक्षी ना खा सके। ये किसका क्या होती है इन सबके, ये सुरक्षात्मक आवरण होती हैं शिकार से बचने के। देखो अनेक जंतु चेतावनी पूर्ण रंग अपनाकर यह प्रचार करती हैं कि वह खतरनाक हैं, उससे बच के रहना। जैसे ये पाइजन एरो मेंढक पीले चम, चमकदार बना चकते बनाकर, चकते होती है ना, चकत चमकदार, वो चकते बनाकर बनाकर अपने परभक्षियों को चेतावनी देती हैं कि वे बहुत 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 कैसी हैं, जहरीले हैं, उनसे दूर रहना, ठीक है। अब कुछ कीट मछलियों की नकली आंखें होती हैं जो परभक्षियों को चकित कर देती हैं। क्या होती हैं? नकली आंखें, आंखें नहीं होती हैं लेकिन वो नकली होती हैं। चलो ठीक है। एक ब्लोफिश अपने शरीर को फुलाकर जो 300 गुना बड़ा जो है बढ़ा सकती है, मतलब वो क्या भयानक बन जाती है, उसे देख कर जो है उसके परभक्षी क्या होती हैं, डर जाते हैं। परभक्षियों के समूह में मछलियों का समूह तथा स्तनधारियों के झुंड समूह के रूप में अपनी सुरक्षा करते हैं। जीवों का समूह परभक्षियों को भ्रमित कर देता है। इनका समूह भी क्या होता है, कभी-कभी जीवों को भ्रमित कर देता है। कुछ जीव दूसरे जीवों की नकल या मिमिक्री कर अपने परभक्षियों से बचते हैं। इस हेतु कुछ जो है बिना जार वाले अर्थात सामान्य जंतु चेतावनी पूर्ण रंग अपनाकर यह जताते हैं कि वह भी खतरनाक हैं। ये सभी वो क्या है, इन चीजों को वो अपना लेते हैं अपने आप में। अब अगली आती है स्पर्धा, जिसको कंपटीशन बोलते हैं। ये स्पर्धा होती है, कंपटीशन। इसमें क्या होता है भैया, देखो स्पर्धा एक पुरानी परंपरागत परिभाषा है कि अंतर प्रजातीय स्पर्धा तब होती है जब विभिन्न प्रजातियों के सदस्य प्रकाश, स्थान तथा पोषक तत्व दो जैसे जो उन संसाधनों की के उपयोग का, का जो प्रयास करते हैं जिनकी आपूर्ति सीमित है। मतलब भैया ये स्पर्धा तब होती है जब किसी सीमित सीमित चीज चीज के लिए कोई ज्यादा व्यक्ति उसको लड़ते हैं, उसको पाने के लिए, तब वो क्या होती है, स्पर्धा कहलाती है।
स्पर्धा कहलाती है। यानी कोई सुरक्षित कोई ऐसे कोई किसी कॉलेज में सुरक्षित सीटें हैं, उनके लिए जब अधिक लोग वहाँ स्पर्धा करते हैं, उनके लिए जो योग होते हैं उनको मिल जाती है। मतलब यही स्पर्धा होती है, जो उसकी योग है स्पर्धा में जो बच जाती हैं वह स्पर्धा यानी कंपटीशन कहलाती है। ठीक है, मतलब अंतर प्रजाति स्पर्धा मतलब किसी किसी सीमित चीज के लिए, कोई सीमित चीज के लिए स्पर्धा होती है। ठीक है, डार्विन के प्राकृतिक वर्ण का सिद्धांत हेतु हुए इसके प्रमुख बिंदु अस्तित्व के लिए संघर्ष पर प्रकृति उपयुक्तता या उत्तरजीविता की जो है व्याख्या के में यह माना जाता है कि जैव विकास हेतु अंतर प्रजातीय जो स्पर्धा एक शक्तिशाली बल है, ऐसा माना जाता है। ठीक है, ये क्या है, शक्तिशाली एक स्पर्धा। ठीक है, स्पर्धा हो गया कंपटीशन। अब इसमें स्पर्धा में जो है होता क्या है, देखो स्पर्धा में जो क्या होता है, इसमें जो क्रियाएं हो, मतलब इसमें दो दो अंतर अंतर ही प्रजातियां होती हैं, मतलब दो ऐसी प्रजातियां होती हैं जो एक ही चीज पर निर्भर होती हैं, मतलब उनको प्रकाश चाहिए ही चाहिए, उनको पौधों से अपना भोजन चाहिए ही चाहिए, तो पौधों पर ही निर्भर होती हैं। तो इस चीज में क्या होती है, उनके बीच स्पर्धा हो जाती है। क्या हो जाती है, स्पर्धा हो जाती है। ठीक है, स्पर्धा से दोनों प्रजातियों को हानि होती है, इस बात को आप याद रखिए। इसमें किसी भी प्रजाति को लाभ नहीं होगा, दोनों प्रजातियों को हानि होती है। अब इसमें देखिए बाधा स्पर्धा क्या है, देखो ऐसी स्पर्धा जिसमें किसी एक प्रजाति को भोजन ग्रहण करने की क्षमता या तो जो क्षमता है इस या स्थान क्षमता दूसरी प्रजाति की जो बाधाकारी या फिर दमनकारी उपस्थिति के कारण घट जाती है, वो संसाधन जो है वो क्या बाह्य स्पर्धा कहलाती है। यानी बाह्य प्रक्रिया जिसमें किसी एक प्रजाति की जो प्राकृतिक वृद्धि या नैसर्गिक दर या फिर आर जो किसे कहते हैं के रूप में जो है मापित उपयुक्तता दूसरी प्रजाति की जो उपस्थिति या उल्लेखनीय रूप से घट जाती है, उस स्पर्धा को क्या कहते हैं हम, बाधा देखिए भैया स्पर्धा का सीधा सा नियम है, सीधा सा फंडा है, इसको याद ऐसे रखना है। इसमें दोनों प्रजातियों को हानि होती है, वह स्पर्धा कहलाती है। ठीक है, इसके कुछ उदाहरण यहां से उठा लीजिएगा आप, उदाहरण लेकर चलिएगा हर चीज के, उसको समझने में आसानी होती है। ये क्या है, मैकआर्थर ने प्रदर्शित किया। ठीक है, तो यहां आ जाते हैं हम, क्या है परजीविता। परजीविता पैरास्टिस में इसमें क्या होता है, देखिए परजीविता ये एक ऐसी क्रिया होती है, इसमें एक जीव को हानि होती है, एक प्रजाति को हानि होती है, दूसरी प्रजाति को लाभ होती है। यदि कोई यदि कोई फीता कृमि है, वो मनुष्य के शरीर में है, अंदर है फीता कृमि, तो इसमें मनुष्य को तो हानि होगी लेकिन फीता कृमि को लाभ होगा। तो एक प्रजाति को लाभ होता है, दूसरी प्रजाति को हानि होती है, वह क्या कहलाती है, वह परजीविता कहलाती है। क्या कहलाती है, परजीविता कहलाती है।
बहुत सारे बहुत सारे उदाहरण हैं इस प्रकार के। ठीक है, देखो एक संदर्भ में परजीविता परभक्षियों को समान होती है, ये परभक्षण ही आ गई, परभक्षण के समान ही परजीविता भी होती है। ठीक है, क्योंकि इस प्रकार की जो पारस्परिक क्रिया एक जीव को लाभ जबकि दूसरे जीव को इसमें हानि होती है। जैसे इसके बहुत सारे उदाहरण दिए गए हैं, जीवाणु टाइफाइड, प्रोटिस्ट, मलेरिया परजीवी, फंजाई या रस या स्मार्ट, ये सब इसके उदाहरण है। आवश्यक संवेदी अंगों का अभाव होता है, इन सभी को आप पढ़ के रखना है। इसमें महत्वपूर्ण जो है इसका उदाहरण है, मतलब परजीत परजीविता एक वह क्रिया है जिसमें एक प्रजाति को हानि होती है लेकिन दूसरी प्रजाति को लाभ होता है, परजीविता कहलाती है। ठीक है, ऑल द बेस्ट. आगे देखिए, परभक्षी व परजीवी व परभक्षी में कुछ अंतर भी होते हैं, ऐसी बात नहीं अंतर नहीं होते, लेकिन अंतर होते हैं। देखिए क्या अंतर होते हैं। पहला अंतर हैगा, परजीवी अपने पोषक से छोटा होता है। परजीवी सदैव ही अपने पोषक से छोटा होता है और परभक्षी अपने शिकार से प्राय बड़ा होता है। एक बाज है, मान लीजिए एक बाज है, एक चिड़िया को खा रहा है, तो इसमें बड़ा कौन होगा? बाज। चिड़िया छोटी होगी, मतलब कि परभक्षी जो है वह अपने शिकार से बड़ा होता है, लेकिन परजीवी अपने पोषक से छोटा होता है। फीता कृमि बहुत छोटे से होते हैं। ठीक है, आगे चलिए। अब देखिए इसमें ऐसा ही शेर, शेर बड़ा होता है, हिरन जोड़ा छोटा होता है। अब अगला जाता है जो परजीवी अपने जीवित पोषक में से लगातार पोषण प्राप्त करते हैं, मतलब जो परजीवी होती हैं वो अपने जीवित यानी मनुष्य है, एक मनुष्य के अंदर कोई परजीवी है यानी फीता कृमि है, तो वह मनुष्य जो है वह जीवित रहेगा, लेकिन जो फीता कृमि है उससे अपना पोषक धीरे धीरे ग्रहण करते रहेंगे, जिससे वह कमजोर हो जाएगा। ठीक है, लेकिन वो अपना जीवित उसमें जो उसका पोषक है वो भी जी, जीवित रहेगा, लेकिन परजीवी जो है उससे अपना पोषण प्राप्त करता रहेगा। लेकिन परभक्षी में क्या होता है, उसका जो शिकार है ना वो तो उसको तो मरना ही पड़ेगा भाई। परभक्षी शिकार को वहीं से वहीं मारकर खा जाता है, मतलब ये मारकर खा जाता है, लेकिन परजीवी कभी मारकर नहीं खाता, उससे धीरे धीरे उससे अपना पोषक जो है चूसता रहता है, उसको खाता रहता है। ठीक है, हाँ। आगे आता है परजीवी प्राय पोषक विशिष्ट होते हैं, परजीवी प्राय पोषक विशिष्ट होते हैं, परभक्षी प्राय पोषक विशिष्ट नहीं होते। पोषक विशिष्ट में यानी ये हैगा कि पोषक विशिष्ट ऐसा हैगा कि उसमें एक कोई भी एक पोषक है उसी का एक अलग परजीवी होता है, उसका एक अलग परजीवी होता है। मनुष्य में फीता कृमि है और दूसरे जानवरों में ये या और किसी जीव में ये नहीं होता, ये एक विशिष्ट होता है। लेकिन जो परभक्षी है वो किसी को भी मारकर खा सकता है, यानी कि एक बाज है वह चूहे को भी खा सकता है, वो सांप को भी खा सकता है, वह चिड़िया को भी खा सकता है, और भी जो उससे छोटे जो भी जीव हैं वो सभी को खा सकता है, क्योंकि वो सर्वाहारी होता है परभक्षी। ठीक है, ऐसा है इसमें।
अब आएगा बड़े की शक्ति से छोटा यानी परजीवी लाभ लाभ दे लेता है वह इसके अंदर ही उसको कमजोर कर देता है, हमने पहले बता दिया है। लेकिन छोटे को जो जान लेकर बड़ा लाभान्वित होता है और शिकार को बाहर से मारकर खाना प्रारंभ कर देता है, ये अलग बात है। ये हाँ, इसमें एक बात ये रखिए, जो परजीवी है ना वो अंदर अंदर क्या आएगा, कमजोर करता है, लेकिन ये खाना प्रारंभ करता है कहाँ से, अंदर से। लेकिन जो परभक्षी होता है वो बाहर से खाना प्रारंभ करता है। इसमें एक ये पॉइंट भी याद रखिए, ये चौथा वाला पॉइंट है। आगे चलेंगे अब हम कहाँ पर कि अंड परजीविता या फिर ब्रूड पैरासिटिज्म। ये ब्रूड पैरासिटिज्म यानी कि अंड पर परजीविता क्या होती है। देखो, परभक्षियों में पाए जाने वाले ब्रूड जो परजीविता है, परजीविता का एक रोचक उदाहरण है। इस प्रकार के जो परजीविता में परभक्षी जो भग, जो परभक्षी पक्षी होते हैं ना, परजीवी पक्षी, सॉरी परजीवी जो पक्षी होते हैं वो अपने अंडे पोषक के घोंसले में देता है तथा इसका पोषक ही परजीवी पक्षियों को अंडों से को सहता है और विकास के दौरान जो परजीवी के अंडे के पोषक के अंडे से रंग व इसका आकार अलग कुछ समानता विकसित हो जाती है और इससे पोषक पक्षी परजीवी पक्षी के अंडों को पहचान कर उसी के घोंसलों से निष्कासित करने का प्रयास करता है। और जैसे कोयल एक ब्रूड परजीविता पक्षी है जो कौवे यानी पोषक के घोंसले में अंडे देता है। समझ गए? देखिए भाई, इसमें ऐसा होता है, मतलब एक ही क्या होता है, इसमें परजीवी होता है, एक घोंसला होता है, उसमें दो जीव अंडे देती हैं, यानी जो घोंसला बनाता है वह कौन बनाता है, वह वह घोंसला बनाता है, वह पोषक बनाता है। घोंसला कौन बनाता है, घोंसला वो बनाता है जो उनका पोषण करता है। एक जीव घोंसला बनाता है, उसमें आकर के दूसरा जीव क्या करता है, पहला जीव के अंडे थे उसमें, लेकिन दूसरा जीव भी उसी में अंडे दे देता है, जिससे उसकी पहचान नहीं हो पाती है कि उसमें कौन से अंडे उसके उस जीव के जिसने घोंसला बनाया था। लेकिन जैसे ही इसमें अब ये पहचान, जैसे अंडों में ऐसा कोई बदलाव आ जाता है कि वे पहचान हो जाती है कि कौन से अंडे पोषक के हैं और कौन से परजीवी की हैं, तो वह पोषक क्या करता है, पोषक मतलब उसमें जो जो ऐसे कौए और कोयल को लीजिए, अब इस उदाहरण समझिए आप। देखो एक कौआ है, एक कोयल है, कोयल ने घोंसला बनाया, उसमें सॉरी कौए ने घोंसला बनाया, कौआ क्या करता है, घोंसला बनाता है, उसमें अंडे देता है और उसी में आकर कोयल भी अंडे दे देती है। अब कोयल ने जो अंडे दिए, फिर क्या होता है, उनमें थोड़ा विकास हो जाता है, तो उससे स्पर्श दिखने लगता है कि इसमें कौन से कोयल के अंडे हैं और कौन से कौए के। तो जो कोयल होती है ना, वो कौए के अंडों को निष्कासित करना यानी उनको बाहर धकेलने का कोशिश करती है। उन क्या करती है, बाहर धकेलने की कोशिश करती है। ठीक है, समझ आया?
ठीक है, क्लियर हो गया, आगे चलते हैं। तो ये था उसका उदाहरण। अब इसमें अगला आ जाता है कि सहभोजिता क्या है। सहभोजिता मतलब सहभोजिता जो है वो परजीविता के समान होती है। सहभोजिता इसमें क्या होता है, इसमें ये होता है, सॉरी सॉरी सर ये नहीं होता, परजीविता के समान परभक्षण होता है, ये सहजीविता इसमें अलग होता है। इसमें एक जीव को तो क्या होता है, लाभ होता है, मतलब इसको परिभाषा ऐसे लिखेंगे, वह अंतःक्रिया जिसमें एक, एक प्रजाति को तो लाभ होता है लेकिन दूसरी प्रजाति को ना किसी प्रकार का लाभ होता है और ना किसी प्रकार की हानि होती है, वह सहभोजिता कहलाती है। ठीक है, क्या कहलाती है? वह सहभोजिता कहलाती है। जैसे आम की एक शाखा पर जो अधिपादप के रूप में उगने वाला एक आर्किड का पौधा सहभोजिता का उदाहरण है। इसमें पारस्परिक क्रियाओं में आम को कोई लाभ नहीं ना कोई हानि पहुंचती, लेकिन जो आर्किड्स को आम की शाखाओं के नीचे जो चिपक कर जो चिपक चिपकने पर जो प्रकाश पाने व अतिपादप की तरह उगते रहने का एक अवसर मिल जाता है, ऐसा हो जाता है। और इसमें से जो है भेल, भेल की पीठ पर चिपक कर जो वर्णेकिल सहभोजी भोजिता का उदाहरण है। इसमें क्या है, भेल की कोई को कोई हानि ना, या तो ना उसको लाभ होता है ना उसको कोई हानि होती है, लेकिन उसमें जो चिपके रहते हैं ना, उससे जो जो मछलियाँ छोटी छोटी उनके क्या होती है, उससे जो उसके मुंह में जो आ जाती है छोटे छोटे टुकड़े, किसी को जीव खाया तो उससे अपना उनका दाना पाना दाना पानी क्या होता है चलता रहता है। ठीक है, तो इसी प्रकार के उदाहरण है, आप इनको सबको उदाहरण को याद करके रख लीजिए, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आगे चलेंगे, अब देखते हैं हम सहोपकारकता। सहोपकारकता यानी कि इसमें क्या होता है, सहोपकारकता यानी इसमें दोनों प्रजातियों को लाभ होता है, वह क्रिया होती है, इसमें दोनों की प्रजातियों को लाभ होती है, ना किसी को हानि ना किसी को कुछ होता है, लेकिन इसमें क्या होता है, दोनों प्रजातियों को लाभ ही लाभ होना जाना है, वो क्या कहलाता है, सहोपकारिता कहलाती है। इस सभी को आप पढ़कर रखना है। जैसे कवक में हैगा, कवक और लाइकेन के साथ इसका सबसे अच्छा उदाहरण होता है। तो एक लाइकेन एक कवक व प्रकाश संश्लेषी से शैवाल के बीच यह है घनिष्ठ सहोपकारिता संबंध एक बेहतरीन उदाहरण है। इसमें जो कहता है शैवाल प्रकाश संश्लेषण कर भोजन बनाता है। इसमें शैवाल जो होता है, शैवाल क्या होता है, प्रकाश संश्लेषण कर भोजन बनाता है, जबकि कवक जल व खनिजों को अवशोषण सुरक्षा के प्रति कार्य संपन्न करता है। और इसी प्रकार से उनका उच्च वर्गीय पौधों के साथ भी इसका जो माइकोराइजा संबंध होता है, वो सब इसी के उदाहरण होती हैं। तो ये होता है। अगला देखिए, अब देखिए क्या आएगा, लैंगिक कपट या फिर छद्म मैथुन। लैंगिक कपट या फिर छद्म मैथुन ये क्या होता है?
देखिए, पौधों व उनके जो परागणकर्ताओं के जो सह विकास ने अनेक अचरजकारी उदाहरण प्रस्तुत किए हैं। विश्व के सुंदरतम पुष्पों में शामिल जो आर्किड्स लुभावनी विविधता दर्शाते हैं। ये किसी एक विशिष्ट या फिर उचित परागणकर्ता को आकर्षित करने हेतु विकसित हुए हैं ताकि परागण सुनिश्चित किया जा सके। देखिए, ये फूल है लेकिन एक मक्खी, मक्खी जो मधुमक्खी होती है उसके समान ये लग रहा है, ठीक है, लग रहा है ना। देखिए इसमें आप क्या है, क्या करते हैं ये, देखिए भूमध्य सागरीय क्षेत्र में पाया जाने वाला आर्किड्स जो आफ्रिस म्यूसीफेरा इस मामले में कुछ विशिष्ट है। इसमें पुष्प की एक पंखुड़ी आकार रंग रूप से चिन्हों में एक प्रजाति की मादा मक्खी के हूबहू नकल करती है। बिल्कुल मादा मक्खी जैसी ही दिखने के कारण नर मक्खी इसकी ओर आकर्षित होकर इसके साथ मैथुन का प्रयास करती है। क्या करती है? मैथुन का प्रयास करती है। अर्थात जो मक्खी को आकर्षित करने के लिए पुष्प धोखेबाजी या फिर जो कपट होता है, धोखेबाजी या फिर कपट का सहारा लेते हैं। देखो, पुष्प के साथ कूट या फिर जो छद्म मैथुन के दौरान नरमक्खी पर आर्ट आर्किड जो होता है उससे कुछ परागकण जो है चिपक आते हैं और यह उसमें गिर जाते हैं। और यह जो जब यह मक्खी आर्किड्स के किसी अन्य पुष्प के साथ जब छद्म मैथुन करती है तो उसका क्या हो जाता है, परागण हो जाता है। इसकी परागण करने की यह विधि होती है, लेकिन ये धोखेबाजी से करते हैं। चलिए आगे चलते हैं। आगे देखेंगे हम कि जीवों की समष्टियों से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण रोचक जानकारियां भी यहाँ लेकर आए हैं। इकोलॉजी शब्द जो है पहली बार जर्मन वैज्ञानिक जो जीव वैज्ञानिक अर्नस्ट हैकेल थे उन्होंने इसको प्रतिपादित किया था, ठीक है, इसको याद रख लीजिए आप। और इसके बाद जो भी सारे इसके जो पॉइंट हैं उनको भी आप याद रखिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं ये। चलिए, तो आज का हमारा ये लेक्चर इतना ही था। चलिए अब हम करते हैं यहीं पर इसको समाप्त और आकर मिलेंगे आपसे कल नए चैप्टर के लिए। कल हम चैप्टर जो है चौदह शुरुआत करेंगे। इसमें पारितंत्र के संबंधित जो भी सारी क्रियाएं हैं, पारितंत्र की जो भी सारी घटनाएं हैं, इसमें क्लियर करने वाले हैं। तो बने रहिए हमारे साथ और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।